हेलो दोस्तों, एक Important Update है। तो सिंटेक्स में हम थोड़ा चेंज करेंगे। जैसे ही हम बिन को रिक्वेस्ट करेंगे तो हम ये तीन सिंटेक्स फॉलो करते थे। एक गेट बिन जहाँ पे आईडी पास करते थे, दूसरा हम यूज़ करते थे गेट बिन जहाँ पे पहले क्लास पास करते थे बाद में आईडी। तो दोस्तों अब हम ये वाला सिंटेक्स नहीं यूज़ करेंगे और ये वाला यूज़ करेंगे जहाँ पे पहले आईडी बाद में क्लास नेम पास करते हैं। मेरी कुछ वीडियोस पहले से मैं रिकॉर्ड कर चुका हूँ, तो मे बी शायद एनोटेशन से जब हम स्टार्ट करें तो हम ये वाला सिंटेक्स फॉलो करेंगे। आप जहाँ पे भी ये वाला सिंटेक्स देखो कि पहले क्लास है बाद में आईडी है, ऑटोमेटिकली आप समझ जाना कि आपको कुछ इस तरीके का करना है जहाँ पे पहले आप आईडी पास करोगे बाद में क्लास पास करोगे। Thank you.